Hello friends, मैं आप सब लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो का टॉपिक है bpsc prelims exam को पास करने के लिए मिनिमम कितने मार्क्स आने आवश्यक हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों को मैं कमेंट के माध्यम से बहुत समझाने की कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन आप लोग इस बात को सही ढंग से नहीं समझ पा रहे हैं। तो आज मैं इस इस वीडियो में आप लोगों को सारी जानकारी क्लियरली देने वाला हूँ, साथ ही बताने वाला हूँ कि कोई भी एग्ज़ाम का जो कट ऑफ होता है वो किन बातों पर निर्भर करता है और किस तरीके से कट ऑफ के बारे में पहले से निर्धारण कुछ भी कर पाना संभव नहीं हो पाता है। तो आज के इस वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे ताकि आपको एक रफ आइडिया हो सके कि कितना मार्क्स अगर हम लोग लेकर के आते हैं तो हम अपने आप को सिक्योर समझ सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात कर ले कि किसी भी एग्ज़ाम का जो कट ऑफ होता है वो किन किन बातों पर निर्भर करता है, तो वो मैं आप लोगों के सामने लिख करके समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सबसे पहले वो क्या होता है आपका, किसी भी एग्ज़ाम का जो कट ऑफ होता है वो एग्ज़ाम के क्वेश्चंस के डिफ़िकल्टीज लेवल पे डिपेंड करता है, यानी वो क्वेश्चन का पेपर कैसा था उस पर डिपेंड करता है। मान लीजिए कि अगर आपके एग्ज़ाम का क्वेश्चन का पेपर काफ़ी ज़्यादा आसान था तो कट ऑफ क्या होगा, हाई जाएगा। पहले मैं आपको क्लियर करते चलूँ कि bpsc के prelims exam में prelims exam में 150 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन जो होते हैं वो एक मार्क्स का होता है, यानी एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स कैरी करता है और इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसमें किसी भी प्रकार का कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, अर्थात आप इसमें अगर गलत ऑप्शन को भी टिक करते हैं तो आपका कोई भी इसमें नंबर आपका नहीं कटता है। तो बात कर लें कि जो है डेढ़ सौ में से हम लोगों को कितना मार्क्स एवरेजली देखा जाए, पिछले वर्षों में कितने कितने कट ऑफ गया है उस पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो अगर हम लोग बात कर लें अगर हम लोग बात कर लें सिक्सटी सिक्स bpsc के बारे में, तो यहाँ पर जो 2021 में इसका रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, तो यहाँ पर आपने देखा कि क्वेश्चन का जो क्वेश्चन का जो डिफ़िकल्टी लेवल था वो थोड़ा सा आसान पूछ दिया गया था। इस वजह से आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अनरिजर्व्ड कैंडिडेट के लिए 108, मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए 100 अंक का जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कट ऑफ गया था। उसके नीचे आप ई डब्ल्यू एस का देख सकते हैं एक सौ तीन पंचानवे, एस सी के लिए पंचानवे और चौरासी आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात कर लें सिक्सटी थर्ड bpsc के लिए, तो यहाँ पर देखिए कि क्वेश्चन जो है एक मॉडरेट लेवल का था, तो यहाँ पर देखिए आपका जो कट ऑफ जो गया है वो आपका छियानवे ही गया है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और महिलाओं के लिए छियासी ही गया है। उसके बाद एस सी एस टी के लिए चौरासी और तिहत्तर गया है। उसके बाद अगर हम लोग बात कर ले इसके और भी पिछले कुछ वर्षों के कट ऑफ के बारे में, तो चौंसठवीं bpsc की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो है छियासी गया है और मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो है संतानवे नंबर तक जो है इसका bpsc prelims का कट ऑफ जा चुका है। तो देख सकते हैं यहाँ भी ये भी ये भी पेपर जो था आपका मॉडरेट लेवल का पेपर था, जिस वजह से यहाँ पर आपका जो है ये कट ऑफ इस हिसाब से वैरी किया है। उसके बाद अगर हम लोग बात कर लें सिक्सटी फिफ्थ bpsc के बारे में, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इसको भी आप कह सकते हैं कि ये मॉडरेट लेवल का आपका कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन पेपर था, जिस वजह से इसका कट ऑफ जो है संतानवे गया है मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए 91 गया है। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि bpsc का जो क्वेश्चन लेवल जो है, क्वेश्चन लेवल पे आपका bpsc या चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, उसका कट ऑफ जो निर्धारित होता है वो कई बातों पर निर्भर करता है। पहला तो सबसे मुख्य बात ये होता है कि इस एग्ज़ाम में इस एग्ज़ाम में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उसका डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, उस हिसाब से कट ऑफ निर्धारित किए जाते हैं। तो आपको अगर एक रफ आइडिया लेना है, हालांकि ये बात हो सकता है कि वेरी भी कर जाए, मैं इस बात के पूरे सही तरीके से मैं इसको दावा नहीं कर रहा हूँ कि हम जो आपको कट ऑफ बता रहे हैं उतना ही रहेगा, लेकिन इस बात का आप एक रफ आइडिया ले सकते हैं कि पिछले कई वर्षों से ऐसा देखा गया कि bpsc जो है मॉडरेट टू हाई लेवल से जो है क्वेश्चन पूछने का काम करता है और bpsc के prelims exam में ज़्यादा फैक्चुअल सवाल पूछे जाते हैं, जिस वजह से क्या होता है इसका कट ऑफ जो है, इसका कट ऑफ जो है अगर आप एक एवरेज निकालें तो इसका कट ऑफ जो है आप कह सकते हैं कि 110 से लेकर के 110 से लेकर के 90 के बीच इसका आपका कट ऑफ जो है रहता है। तो अगर आप लोग जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं तो आपको दिमाग में एक बात रखना है कि हमेशा हमको जो है 120 प्लस का टारगेट लेकर के चलना है। अगर आप 120 प्लस का टारगेट लेकर के चलते हैं और अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके सिलेक्शन होने का चांसेस हमेशा ही बना रहेगा, चाहे पेपर आपका किसी भी हिसाब का क्यों ना आए, बहुत आसान कर दे या बहुत जो है आपका टफ कर दे, क्योंकि यहाँ पर जो है मैक्सिमम जो कट ऑफ गया है bpsc का वो 108 अंक ही गया है। हो सकता है कि जो है 120 पर भी कई सारे लोगों का सिलेक्शन न हो पाए, ऐसा भी संभव होता है, लेकिन आपको जो है एक एवरेज की अगर बात की जाए तो आपको 120 मार्क्स जो है आप अपने दिमाग में लेकर के चलें और अगर आप एक अनरिजर्व कैटेगरी के हैं तो 120 मार्क्स आपके लिए bpsc prelims exam में एक सेफ स्कोर माना जा सकता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपका ये डाउट क्लियर हो चुका होगा और ध्यान रखें कि ये कट ऑफ जो होता है एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद उसके पेपर की एनालिसिस की जाएगी, उसका डिफिकल्टी लेवल जाएगा, तभी बताया जा सकता है कि कट ऑफ जो है कितना ज़्यादा तक बढ़ सकता है, घट सकता है या सही मायने में उसकी जो है आपको जानकारी मिल सकती है। तो उम्मीद करते हैं कि आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all, take care of yourself.